नमस्कार, पंचतंत्र की कहानियां सुनने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद। पंचतंत्र के तीसरे भाग काकोलोक्यम से अगली कहानी बूढ़ा आदमी, युवा पत्नी और ठग की ये है। एक गांव में एक धन संपन्न किसान रहता था। एक बीमारी में उसकी पत्नी का देहांत हो गया। उसके कोई संतान नहीं थी। जल्द ही एक गरीब की जवान बेटी से उसका दूसरा विवाह हो गया। समय गुजरता गया। किसान वृद्ध हो रहा था, परंतु उसकी पत्नी अभी युवती थी। अपने पति से संतुष्ट न रहने के कारण वह सदा परपुरुष की टोह में घर से बाहर घूमती रहती थी। एक दिन किसी ठग ने उसकी इस इच्छा को भांप लिया और उसे ठगने के लिए अपना जाल बिछाने लगा। एक दिन किसान की पत्नी का पीछा करते करते उसे वह एकांत में मिल गई। मौका पाते ही ठग उसके सामने जाकर बोला, मैं तुमसे बेहद प्रेम करता हूं। देखो, मेरी पत्नी का देहांत हो चुका है। यदि तुम भी मुझसे प्रेम करती हो तो मेरे साथ विवाह कर लो। मैं तुम्हें बड़े प्रेम सत्कार से रखूंगा। अपने पति से जवान और सुंदर इंसान को देखकर वह बोली, मुझे भी तुम अच्छे और सुंदर लग रहे हो। मैं तुम्हारे साथ चलने के लिए तैयार हूं। मेरा पति बूढ़ा हो गया है, उसके पास बहुत सा धन है। मैं उस धन को समेट कर ले आती हूं ताकि तुम्हारे साथ मेरा भविष्य सुखमय और संपन्नता से बीते। ठग ने कहा, प्रिय, मुझे धन का लोभ नहीं है। मुझे केवल तुम्हारे जैसी कुशल और सुंदर स्त्री का साथ चाहिए। वह बोली, वो सब तो ठीक है, परंतु मेरा बूढ़ा पति इतने धन का क्या करेगा? वो धन हमारे और अपने परिवार के काम आएगा। ठग मन ही मन प्रसन्न हो रहा था। उसने कहा, ठीक है, तो तुम जाओ, कल सुबह इसी स्थान पर मिल जाना। इस प्रकार उस दिन वह किसान की स्त्री अपने घर लौट गई। रात होने पर जब उसका पति सो गया तो उसने अपने पति का सारा धन समेटा और उसे लेकर सुबह उसी स्थान पर पहुंच गई। वह ठग बेसब्री से उसका इंतजार कर रहा था। वह ठग उस स्त्री के आते ही उसे लेकर तुरंत उस गांव से दूसरे गांव की ओर चल दिया। जब दोनों उस गांव से बहुत दूर निकल आए तो रास्ते में एक गहरी नदी आ गई। ठग को उस स्त्री से जरा भी प्रेम नहीं था। उसने तो पहले से ही उस स्त्री को ठगने की योजना बना रखी थी। ऐसी स्त्री को खोजता हुआ कोई उसके पीछे आ जाए तो खतरनाक हो सकता है। इसलिए उसने जल्दी से उसका सारा धन हथियाकर उससे पिंड छुड़ाने के लिए उससे कहा, नदी बड़ी गहरी है, तुम्हें तैरना आता है? वह बोली, नहीं, मुझे तैरना नहीं आता। तो वह ठग बोला, कोई बात नहीं, मुझे तो तैरना आता है, मैं तुम्हें नदी पार करवा दूंगा, परंतु एक बार में इतने भारी सामान के साथ तुम्हें भी नदी पार ले जाना मेरे लिए थोड़ा मुश्किल है। सामान के साथ कहीं हम दोनों ही डूब ना जाएं, इसलिए मैं पहले सामान उस पार रखाता हूं, फिर तुम्हें आसानी से अपनी पीठ पर बिठाकर उस पार ले चलूंगा। वह स्त्री तुरंत मान गई और बोली, ठीक है, ऐसा ही करो। और किसान की स्त्री ने अपनी गठरी उसे पकड़ा दी। तो ठग बोला, अरे, अपने पहने हुए गहने और अतिरिक्त कपड़े भी इसी गठरी में बांधो। केवल पहनने मात्र वाले कपड़े रखो, जिससे नदी में चलने में किसी प्रकार की कोई कठिनाई ना हो। उसने वैसा ही किया। पहने हुए अपने सारे गहने उतारकर उसने उस गठरी में रख दिए। उन्हें लेकर ठग नदी के उस पार गया तो फिर लौट कर नहीं आया। वह औरत अपने कुकृत्यों के कारण कहीं की न रही। इस कहानी से हमें यह सीख मिलती है कि अपने हित के लिए गलत कर्मों का मार्ग नहीं अपनाना चाहिए। अगली कहानी मेरी अगली वीडियो में देखने के लिए अभी तक आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो कर लीजिए। ये वीडियो आपको कैसी लगी मुझे अवश्य बताइएगा। नमस्कार।